नमस्कार, मैं हूं विवेक प्रकाश और आप देख रहे हैं THE FRONT. बात कर रहे हैं आज पाकिस्तान की, क्योंकि पाकिस्तान में फूटा है आटा बम। जी हां, पाकिस्तान रोटी के लिए तरस रहा है, पाकिस्तान दाने दाने को मोहताज हो रहा है और पाकिस्तान में इस वक्त आंदोलन चल रहे हैं। जनता भूखी है और इमरान खान को सिरे से नकारा जा रहा है हर जगह पे, और इमरान खान पर इस भुखमरी का, इस रोटी के संकट का सारा ठीकरा फोड़ा जा रहा है। आपको बता दें कि पाकिस्तान में हालात ये हो गए हैं कि गेहूं का आटा पाकिस्तान में लोगों को नसीब नहीं हो रहा है। आटे की कीमत 75 से 100 रुपए किलो तक पहुंच चुकी है और लोगों को आटा नहीं मिलने की वजह से कई दुकानें ऐसी हैं जहां की रोटी बनती है, जहां नान तैयार किए जाते हैं, उन लोगों ने हड़ताल पर जाने का फैसला कर लिया है। वजह है हड़ताल की ये कि एक तरफ जहां आटा 50, 75, किसी किसी शहर में 100 रुपए किलो तक पहुंच गया है, वहीं नान की जो कीमत 2013 में निर्धारित की गई थी 10 रुपए, आज भी वही है। इसलिए नानबाई कहते हैं उनको, नानबाइयों ने आंदोलन कर, कर दिया है और नानबाइयों ने हड़ताल पर जाने का फैसला कर लिया है। पिछले 2 दिनों से ये नानबाई यानी कि नान की दुकान वाले हड़ताल पे हैं और पाकिस्तान का एक बड़ा हिस्सा खरीद कर रोटी खाता है। इन्हीं नानबाइयों की दुकान से रोटी खरीदी जाती है, नान खरीदा जाता है और उसी से पाकिस्तान के नागरिकों का पेट भरता है। लेकिन पाकिस्तान के जो मुखिया हैं, जो इमरान खान हैं, वो अपने नागरिकों का पेट पालने में, पेट भरने में इस वक्त नाकाम दिखाई दे रहे हैं। और रोटी की आग, पेट की आग जब ज्वाला फड़कती है तो सीधा-सीधा सरकार पर असर होता है और इसलिए इमरान खान की सरकार के खिलाफ पाकिस्तान में आवाज़ बुलंद होनी शुरू हो गई है और लोग इमरान खान को घेर रहे हैं। ये वही इमरान खान हैं जो भारत की अंदरूनी मामलों में, एक-एक मामलों में टांग अड़ाते हैं, छोटी-छोटी बातों पर युद्ध की गीदड़ भभकी देते हैं। ये कहते हैं कि हम जंग के लिए तैयार हैं। लेकिन इस इमरान खान को आज ये सोचना चाहिए कि एक पुलवामा हमले के बाद भारत ने मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा अगर पाकिस्तान से छीन लिया तो आज पाकिस्तान की हालत ये है कि पाकिस्तान एक-एक रोटी के लिए बदहवास सा घूम रहा है। पाकिस्तान रोटी रोटी के लिए तरस रहा है। पाकिस्तान की जन, जनता भूखों मरने लगी है। आपको बता दें, एक बड़ा हिस्सा भारत और पाकिस्तान के बीच में व्यापारिक संबंध जब ठीक थे तो बड़ा हिस्सा आयात होता था और निर्यात होता था कई सारी चीज़ों का। इनमें आलू भी होता था, प्याज भी होता था, टमाटर भी होता था, गेहूं भी होता था, मक्का भी होता था, लेकिन और भी कई सारी चीज़ें होती थी। लेकिन अगर खाने की बातों की बात करें तो ये पाकिस्तान पुलवामा हमले के बाद जब से भारत ने मोस्ट फेवर नेशन का दर्जा छीना है, भारत ने कस्टम ड्यूटी 200% लगा दी है। यानी कि आप हमारे फेवर्ड के नहीं हैं, आप हमारे हितों के बारे में सोचने वाले नहीं हैं, तो हम आपको कोई सब्सिडी नहीं देंगे। और जब से भारत ने ये सब्सिडी घटाई है, 200% कस्टम ड्यूटी बढ़-, बढ़ने की वजह से पाकिस्तान महंगाई की मार झेल रहा है। आपको बता दें कि 2019 में, अ, कि जनवरी में जो पाकिस्तान में महंगाई का रेट था, जो महंगाई दर थी, वो लगभग 8 से 9% थी, लेकिन दिसंबर तक आते आते महंगाई का ये आंकड़ा 12% तक जा चुका है। पाकिस्तान में महंगाई की दर 12% है। आप सोच सकते हैं कि 12% महंगाई की दर झेलने वाला पाकिस्तान किस कदर की अर्थव्यवस्था से जूझ रहा है और वहाँ की इकोनॉमिक हालत कितनी ख़राब है, कितनी खस्ता हाल है। और इस ख़राब इकोनॉमी की वजह से आज पाकिस्तान में आटे की किल्लत हो गई है। सिर्फ पाकिस्तान का एक प्रांत ऐसा है, सिंध प्रांत, जहां पे आटा भरपूर मात्रा में है, लेकिन वहां से वो चीज़ सप्लाई पूरे देश में नहीं हो रही है। दूसरी तरफ सिंध प्रांत में आपको बता दें कि PPP की सरकार है, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सरकार है, जबकि Tehreek-e-Insaf की सरकार वाले मुखिया देश के प्रधानमंत्री हैं। ऐसे में पीपल्स पार्टी यानी कि पाकिस्तान में राजनीतिक संकट भी खड़ा हो गया है। आरोप ये लगाए जा रहे हैं कि इमरान खान ने अफगानिस्तान को ज़रूरत से ज़्यादा गेहूं निर्यात कर दिया, लेकिन पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने ये नहीं सोचा कि उनके देश की जनता क्या खाएगी। उनको ये सोचना चाहिए था कि आप अफगानिस्तान को अगर ज़रूरत से ज़्यादा गेहूं सप्लाई कर रहे हैं तो आपके घर में खाने के लिए अनाज है या नहीं है। और इसी बात का, इसी बात का जो राजनीतिक संकट खड़ा हुआ है वो इमरान खान को लेने के देने पड़ने वाला है, क्योंकि ये आटा बम है, फूटा है तो बहुत जोरों से फूटेगा और इसकी भनक, इसकी सनक सीधे-सीधे नागरिकों के पेट तक जाएगी और पेट की जब ज्वाला भड़केगी तो वो क्रांति लेकर के आएगी और इस क्रांति में इमरान खान उबर नहीं पाएंगे। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।
सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा YouTube चैनल TheFront और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।